Group Pond Red Label Tea presents सभा की चाय adds magic to everyday moments Co-sponsor विकानेर वाला पर देश में भी देश का स्वाद Associate Sponsor राज़ ग्रूप अफ रेस्टरॉंट्स, जेर अफ इंडिया, नॉर्थ और साथ इंडियन और इंडियन चाइनीज स्पेश्यालिटीज सभा की चाय के हमारे सभी व्यूवर्स को रेनुका का प्यार भरा नमस्ते आज कुछ अलग है है ना? तो जी हाँ, अलग ये है कि मैं हूँ सिंगपोर के एक बहुत ही जाने माने रेस्टरॉंट नमस्ते इंडिया में और साथ ही यहाँ पर मैं आपसे बात करने वाली हूँ एक बहुत ही जाने माने फनकार और मौसीकी के मालिक जगजीत सिंग के बारे में जानते हैं कभी-कभी हमारी जिंदगी में कुछ ऐसे लोग आ जाते हैं जिनका हमारे आस-पास रहने का एहसास हमेशा रहता है चाहे फिर वो हो या ना हो बस एक ऐसा ही नाम है जगजीत सिंग का जिनने आज हमें खोई हुए लगबग एक वर्ष होने को आया है लेकिन एक साल तो क्या ऐसी आवाज और ऐसे अंदास को भुला पाना तो सौ जन्मों में भी ना मुमकिन है और इसी एहसास को हम तक एक बार और पहुँचाने के लिए चारकुला प्राइवेट लिमिटेड लेकर आ रहे हैं एक बहुती स्पेशल कॉंसर्ट इन सिंगपॉर विच जग्जीत सिंग विट वने अनली पादमश्री अनूब जलोटाजी झाल प्राइवेट लेकर आ रहे हैं जलोटाजी भादमश्री विल्ड़ में एक बादमश्री में एक बार खी आ एक लादमश्री आ प्रबश्री डिक्र रहे हैं हम तो यूँ अपनी जिन्दगी से मिले, अजनबी जैसे अजनबी से मिले, हर वफा एक जुर्म हो गोया, दोस्त कुछ ऐसी बेरुखी से मिले. बहुत हैरानी की बात है कि जिन्दगी हमें कुछ ऐसे पल दिखाती है कि एक बहतरीन फनकार जैसे कि जगजीत सिंग जी उनको भी बहुत जद्दो जहद करकर हम तक अपनी अदाकारी पहुचानी पड़ती है. अपनी Struggling Days के बारे में बात करते हुए, in one of his last interviews, जगजीत सिंग ने कहा, I used to be a hit party singer, लेकिन parties पर गाते-गाते मुझे शोहरत जरूर मिली, लेकिन काम नहीं मिला. हम कहते हैं कि काम के साथ साथ उनको मिली अपनी जीवन साथी चित्रा सिंग, और चित्रा सिंग के साथ में उन्होंने लौंच करी अपनी पहली अनकन्वेंशनल आलबम, The Unforgettables. इस आलबम में एक गजल थी, बात निकलेगी, तो फिर दूर तलग जाएगी. और वाकई, इतनी popularity मिली जगजीत सिंग और चित्रा सिंग को इस आलबम के बाद, कि बात निकली और दूर तलग गई. समझ गए ना? मन्जिल महबत का सफर है. बड़ी नाजुक है ये मन्जिल महबत का सफर है. धड़क आहिस्ता से है दिल, धड़क आहिस्ता से है दिल, महबत का सफर है. बड़ी नाजुक है, ये मन्जिल महबत का सफर है. पापा, चाय तो खतम हो गई. एक कप और हो जाए? हाँ. अरे बभू! जी! मुश्या जाए बही! दिल, चाय शाय हो जाए! लाई! लाब, नहीं पिलेता हूँ. पापा, रेड लिपल के लिए लोग कुछ भी करेंगे. क्योंकि सिर्फ इसके स्वाद में है गहरी लाली, सही कड़कपन और लुभावनी महग. बभू! पढ़े अचा सुभा की चाय पर नमस्ते इंडिया पर हम बात कर रहे हैं अबाउट दी लेजेंडरी गजल माइस्त्रोज जगजीत सिंग जगजीत सिंग जी का नाम बहुत ही जाना महना है in the field of guzzles और यही नाम महना जाता है as one of the most talented artists that India has ever produced. इनकी गायकी ने आम आदमी को गजलों की दुनिया में कदम रखवाया. जी हां गजलें जो पहले सिर्फ अमीरों और बहुत खास महफिलों तक ही सीमित रहती थी. आप ही बताये कि जगजीत सिंग के नाम से पहले आप गजलों की दुनिया में किसी और का नाम जोड़ पाते थे? कहां जाता है कि फिल्मी काटिगरी में अर्थ और साथ साथ has been the largest selling combination album of all times. और साथ ही non-filmy काटिगरी में the album सजदा holds the same record, जिसे record किया गया था जगजीत सिंग और लता मंगेशकर की आवाज में, हर तरफ, हर कदम, बेशुमार आदमी, फिर भी तनहायों का शिकार आदमी, वाह! ऐसे शब्द and the heart-rending voice of जगजीत सिंग, जिंदगी और क्या मान सकती है? जाने वो कौन सदेश, जहां तुम चले गई, चिठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सदेश, जहां तुम चले गई, चिठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सदेश, जहां तुम चले गई, जहां तुम चले गई, इस दिल पे लगा के ठेश, जाने वो कौन सदेश, जहां तुम चले गई, अब यादों के गाटे, किस दिल में चुबते हैं, ना दर्द ठहरता है, ना आसू रुकते हैं, तुम्हें दून रहा है प्यार, हम कैसे करें इक रार, के हाँ तुम चले गई, इक वाह भरी होगी, हमने न सुनी होगी, जाते जाते तुम्हें, आवाज तो दी होगी, हर वक्त यही है घम, उस वक्त कहा थे हम, कहा तुम चले गई, चिठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सदेश, जहां तुम चले गई, जहां तुम चले गई, इस दिल पे लगा के ठेश, जाने वो कौन सदेश, जहां तुम चले गई, जगजीत सिंग, दगजल किंग, उन्हें श्रेज आता है, ना ही सिर्फ हम तक गजलों को पहुँचाने का, मगर कुछ ऐसे नामों को इंट्रड्यूस करने का, जिनकी गाईकी का लुट्फ हम आज तक उठा रहे हैं, नेम्स लाइक कुमार सानू, या फिर तलत अजीज, धीरे धीरे जगजीत सिंग ची की तैलेंट का चर्चा देश-विदेश तक फैल गया, और उनके चाहने वालों की भीरसी लग गई, या ये कह लीजिए कि उनके सभी फैंस उनके टैलेंट के बारे में कहने लगे, ये शब्दों की गहराई, वो शब्दों का प्यार और आसानी से आशिकों के दिल तक पहुँच जाने की ताकत, वाकई जगजीत सिंग जी की गजलों के बिना जिंदगी काफी अधूरी है, आध जूटें भी तु रिष्टें नहीं छूटा करते, वक्त की शाख से, वक्त की शाख से, लंगे नहीं तूटा करते, जूटें यार ना चूटें भी तु रिष्टे नहीं छूटा करते, लो अमा, आ गई साही की बादू, बीबी पूरे तेरा दिन रेना पड़ेगा जिसने पैरों के निशा भी नहीं छोड़े पीछे जिसने पैरों के निशा भी नहीं छोड़े पीछे उस मुसाफिर का उस मुसाफिर का पता भी नहीं पूछा करते हाथ जूटे तो रष्टे नहीं छूटा करते आप भेज सकते हैं अपनी खास request for someone very special email भेज दीजे हमें अपनी फोरोग्राफ के साथ and of course your special message at सुभा की चाय at videohouse.com सुभा की चाय पर आगे बढ़ते हुए आए बात करते हैं about the upcoming concert which is a tribute to legendary king of guzzles Jagjit Singh ji इसे Singapore लेकर आ रहे हैं चार्कुला प्राइवत लिमिटेड और इस समय हमारे साथ हैं चार्कुला की Managing Director Alka Sharma Alka ji welcome to the show Thank you so much Renuka कैसी है आप? बल्कुर पर फेक्ट Alka ji हमने चार्कुला प्राइवत लिमिटेड के बारे में हमने पास्ट में भी बहुत कुछ किया है we have been existing for the past eight years now and hope we can do much better तो किस तरह से चार्कुला इस्टाइबलिश हुआ और कितने साल हो गए? 35 years old है और काफी कुछ अचीव किया है इंडिया में President of the Charakula Arts Academy has been awarded यश्भारती, Sangeet Natak Academy and Saitikala Academy Award nominated for Padmishree already so काफी सारी चीजे हैं जो हो रही है और आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं तो चार्कुला एक ऐसा नाम जुर चुका है आज सिंगपोर में जो एंटर्टेंमेंट के साथ में बिलकुल hand in hand रहता है तो यह आपका पैशन है तो यह बताएए अलका जी आपका पैशन है जी किस तरह से आपके जहन में आया और आपने अनूब जलोटा जी से कैसे कांटाक्ट किया जिसे कि आप जानते हो रेनुका के जग्जीत सिंग जी की पहली अनिवरसरी है इससे बेटर किया अट्रिब्यूट हो सकता है कि हम उनकी गजल सुनें अपने बीच और उनके ही दोस्त से जो कि बहुत करीब रहे हैं और बहुत परफॉर्मेंस किये हैं उनके साथ पादमिश्री अनूब जलोटा जी और हम चाहते हैं कि ओडियन्स आए और जोगरी इवनिंग और फिल अट्रांस अट्रिट से खोतों से छूलो तूम मेरा गेत अमर कर दो होतों से छूलो तूम मेरा गेत अमर कर दो बन जाओ मेत मेरे मेरी प्रीत अमर कर दो होतों से छूलो तूम मेरा गेत अमर कर दो ना उमर की सीमा हो ना जन्म का हो बंधन जब प्यार करे कोही तो देखे के वल्मन नई रीत चला कर दो ये रीत अमर कर दो नई रीत चला कर दो ये रीत अमर कर दो आकाश का सूना पन मेरे तन्हा मन में आकाश का सूना पन मेरे तन्हा मन में पायल छनकाती तुम आजाओ जीवन में सासें दे कर अपन संगीत अमर कर दो मेरा गीत अमर कर दो जगने छीना मुझसे मुझे जो भी लगा प्यारा जगने छीना मुझसे मुझे जो भी लगा प्यारा सब जीता किये मुझसे मैं हर दम ही तुम हार के दिल अपना मेरी जीत अमर कर दो तुम हार के दिल अपना मेरी जीत अमर कर दो तु अलकाजी शिंगपोर में जगजीत सिंह ने काफी बहतरेन प्राइस किया है बिक्ल, पते हैं, अदिक्ट है। और अलका मैं तो उनकी इतनी बड़ी फैन रहे चुकी हूं कि जिंदगी मेना जाने मैंने कितने ही आधने कॉंसर्ट किया हैं विस्व वेलवबटी, रोमाथक वैसे घुजिल्स, विक्ल्रिण रेंक्या हॉ तुलका जी आज आपसे बात करके मुझे बहुत ही अच्छा लगा अच्छा लिगा अच्छा लगा अच्छा लिगा अच्छा लिगा अच्छा लिगा और जाने से पहले I would like to thank Mr. Nelene Jain of Namaste India और श्रीक्रपराम श्रमा जी जो की प्रेसिदेंट पेट्रन है चार्कुला अच्छा अच्छा लाने के लिए एक सपोर्टिंग टीम बहुत माहिन रखती है And I think you have it all Thank you So wishing you good luck Alka ji for your upcoming concert अब समय आगया है कि सुभा की चाय से मैं भी आपसे अलविदा कहूं लेकिन जाते जाते बस कुछ ही शब्द आपको कहना चाहूंगी कि जगजीत सिंग जी आज हमारे साथ physically present हो या ना हो लेकिन उनकी musical legacy will live with us forever I'll see you next week लाल मेरी पत रकी जे भना जुले लालड हो लाल मेरे लाल मेरी मक रकी जे भना जुले लालड सिद्री गाहा सेवन का सकीशावा कलंद तमा तम अस्त कलंद अली ता पहला नंबर तमा तम अस्त कलंद लाल मेरी पत रकी जे भना जुले लालड सिद्री गाहा सेवन जा सकीशावाद कलंद तमा तम अस्त कलंद अली ता पहला नंबर तमा तम अस्त कलंद अली तम तम ते अंधर तमा तम अस्त कलंद लाल मेरे ओ लाल मेरे इस संडे सुबा की चाय के साथ हम चलेंगे शाम के आलम में जहां होगी ठंडी ठंडी हवा और उस हवा में एक खास फ्रेग्रंस याने के माईरा नहीं समझें? मिलते हैं संडे को सुबा की चाय के साथ मिलते हैं